हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सबका Bollywood Har Roz के आज के एपिसोड में, जहां आपको मिलेगी डेली Bollywood और एंटरटेनमेंट से जुड़ी हुई खबरें। सुपरस्टार shah rukh khan अपनी अपकमिंग मूवी dunki को लेकर चर्चा में बने हुए हैं। इस बीच एक्टर अपने फिल्म से जुड़े टीजर और गाने शेयर कर रहे हैं। वहीं अब shah rukh khan ने dunki का दूसरा गाना ओ माही का टीजर शेयर किया है। एसआरके ने टीजर के साथ ये भी लिखा, सब पूछते हैं इसलिए बता रहा हूँ कि dunki का मतलब क्या होता है। अपनों से दूर रहना और जब अपने पास हो तो बस लगता है कि कयामत तक उसके साथ ही रहना। सॉन्ग की बात करें तो फैंस के एक्साइटमेंट को ख़त्म करते हुए अभी कुछ ही देर पहले एसआरके का सॉन्ग आया है। shah rukh khan इसमें फुल ब्लैक आउटफिट में नजर आ रहे हैं। वो रेगिस्तान के बीच खड़े होकर अपना सिग्नेचर पोज दे रहे हैं। shah rukh khan इस गाने पर एक बार फिर अपना रोमांस का जादू दिखा रहे हैं और taapsee pannu यानी मन्नू के साथ रोमांस करते नजर आ रहे हैं। एसआरके इस सॉन्ग में काफी कूल, डैशिंग और रोमांटिक नजर आ रहे हैं। अरिजीत की आवाज और एसआरके के प्रेजेंस ने मिलकर सॉन्ग को काफी प्यारा बनाया है, जो आप सबको पसंद आएगा। आप सबको पता है कि Animal ने दुनिया भर में शोर मचा दिया है। इसी बीच Animal मूवी में ranbir kapoor और Tripti Dimri के इंटीमेट सीन्स इन दिनों सुर्खियां बटोर रहे हैं। हाल ही में Tripti Dimri ने खुलासा किया कि रणबीर के साथ इंटीमेट सीन्स पर उनके मॉम डैड का क्या रिएक्शन था। एक्ट्रेस ने खुलासा किया है कि फिल्म में उनकी सीन्स देख उनके पेरेंट्स हैरान हो गए थे और उससे उभरने में उन्हें थोड़ा वक्त लगा। तृप्ति के पेरेंट्स ने कहा कि हमने फिल्म्स में कभी ऐसा देखा नहीं और तुमने ये खुद कर दिया। उसके मॉम डैड बिल्कुल शॉक हो गए थे जब उन्होंने तृप्ति को इंटीमेट सीन्स करते हुए देखा। उनके पेरेंट्स ने तृप्ति से कहा आपको ये सब नहीं करना चाहिए था और तृप्ति के पेरेंट्स को काफ़ी वक्त लगा ये सबसे उभरने में। लेकिन आपको बता दूं कि अब सब ठीक है। तृप्ति के पेरेंट्स फिलहाल नॉर्मल हो गए हैं। इसी के बाद karan johar का popular show koffee with Karan इन दिनों बहुत छाया हुआ है। शो में अब तक कई Bollywood स्टार आ चुके हैं, जहां उन्होंने अपने कई पर्सनल लाइफ का खुलासा किया है। वहीं अब शो के अगले एपिसोड में Bollywood के दो हैंडसम एक्टर arjun kapoor और aditya roy kapur नजर आएंगे, जिसका प्रोमो भी सामने आ चुका है, जिसे देखना काफी मजेदार होगा, जो फैंस इसके लिए काफी वेट भी कर रहे हैं। इसी के बाद करण दोनों स्टार्स के साथ रैपिड फायर राउंड खेलते हैं। इस दौरान वो arjun kapoor से पूछते हैं कि अगर आप लिफ्ट में श्रद्धा कपूर और अनन्या पांडे के साथ फंस गए तो क्या करोगे? इसका जवाब arjun kapoor देते हैं कि आशिकी तो जरूर करता।
पर किसके साथ करता ये नहीं पता। अर्जुन का ये जवाब सुन के आदित्य रॉय शॉक हो जाते हैं। आपको बता दूं, इनका ये एपिसोड डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर 14 दिसंबर को स्ट्रीम होगा, जिसके लिए आदित्य और अर्जुन के फैंस काफी एक्साइटेड है। और इसी के बाद prabhas की much awaited movie Salaar Christmas week में थिएटर्स में आने के लिए पूरी तरीके से तैयार है। पहले सबको लग रहा था कि प्रशांत नील ने केजीएफ और Salaar को मर्ज कर दिया है, जबकि नील ने बताया कि केजीएफ और Salaar का कोई कनेक्शन नहीं है। जब yash और prabhas Salaar में एक साथ आए तो फिल्म के सिंगर ने एक्सीडेंटली एक बात बता दी। दरअसल Salaar के सॉन्ग में अपनी आवाज़ देने वाले चाइल्ड एक्टर त्रिष्टा सुभाष ने एक इंटरव्यू में बताया कि इस मूवी में yash भी है, तो इससे कंफर्म होता है कि prabhas के साथ-साथ Salaar में हमें yash भी नजर आएंगे। इस न्यूज़ को सुन फैंस काफ़ी खुश है कि अब मूवी में yash भी नजर आएंगे, जो कि काफ़ी एक्साइटिंग होने वाला है। अब दूसरी ओर Animal का क्रेज लोगों में थमने का नाम ही नहीं ले रही। दुनिया भर में इसके चर्चे चल रहे हैं। अब मूवी बॉक्स ऑफिस पर 700 करोड़ पार करने जा रही है। अभी देखना बहुत एक्साइटिंग होने वाला है कि मूवी और कितने करोड़ बिल्ड करती है। सो गाइस, आज के लिए बस इतना ही। फिर मिलेंगे नई ताज़ा और एंटरटेनिंग खबरों के साथ। Do like, share our video. Don't forget to subscribe our channel Movie Talkies. Till then, bye bye.